प्रच्वना देवी दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है आपका जी नमस्कार जी जी अदाब जी ड़कर स्राव मैं आपकी दवाई को साथ खा रही हूँ अच्छा कौन सी एक टोलर जी खा रही हूँ जो खाम और छीके अस्तमा आरकेयर माजून नहीं वो जो देजि inspiring दवाई बताई की न उनना बगेरा अच्छा वनाईए आपने आई वो खा रहे हैं उख्षा मेरे को जी जी ज़्यू力 आराम होगा में जो भी नस्का बताताूं उससे जरूर आराम होता है अगर आपको विश्वास होतो और एक मैं वो जे शरीर में जो दर्द हो कमर में दर्द बहुत होता था ना बहुत ज़्यादा तो उसकी भी आपने दवाई दी थी वो सिया गॉंद वगर बताई थी वो भी ले रही हूँ तो लेकिन वो जर्द ना कम नहीं हो रहा है मैं फिर दुबाला गिर गई तो और ज़्यादा होने लग गया जा देखिए गिरने का बिल्कुल तहनी था और और ज़्यादा हो गया आप बहुत एथियाद करें और उसे जारी रखें ये जो 100-200 ग्राम आप गॉंद सिया खरीद लेते हैं गॉंद सिया यानि काला गॉंद ये खतम होने से पहले आपका ठीक होना मुम्किन है जैसे होता है आपको फायदा होने लगा इससे भी फायदा होगा उमर जड़ा जादा हो तो थोड़ा कम फायदा होता है आदमी यंग हो तो जड़ा तेजी से फायदा होता है आप विश्वास रखें उपर वाले पर और मुझ पर भी भरोसा बिल्कुल ने करें लेकिन मेरे जो त सब्सक्राइब को मेरे पती के बारे में पूछना है उनको पार्किंसन है दो अजार टार से अच्छा और अभी इस तती है कि मिलब टैबलेटेज में सब तक की करता है नहीं तो बिल्कुल कुछ भी नियों से चल नहीं सब कुछ अब एज कितनी है इसवक्त अभी पट्शार थे हैं पट्शास हैं और पार्किंसन कभी पूरी बॉड़्ी में չता कभी हाथ में घर्दन में पुरी कमपबा बिलकुल नहीं होता है दिर पूरी बॉड़ी में जबच्छन रहे से ठीक है ठीक है आठ देखिए एक तो उनको कि बदीवी सब्जी और ये सब खिलाया करें मौंगी डाल का हल्वा मौंगी डाल की खिछडी मौंगी डाल की सब्जी ऐसे मौंगी डाल का खुब अच्छे से इस्तिमाल कराई है उने और एक नस्खाоб बना लें खोड़ी देखिए एक आता है गौन जिसे कहते हैं गौन मौरिंगा गौन मौरिंगा आप सो दो सो गराम खरीद लें और उसको अदा गराम सुबा अदा गराम शाम पानी में मिलाकर या दूद में मिलाकर दूद हो तो चर्बी वाला ना हो जो बगेर चर्बी का दूद मिलता उसमें आप उन्हें द और कोशिश करें कि एक घंटा वो पैदल चल सके रोजाना तो उनको बहुत फाइदा मुम्किन है जी नेक्स्ट कॉल है रंजीत हमारे साथ स्वागत है रंजीत आपका जी नमस्कार जी नमस्कार जी अधा अच्छा मुझे परसानी है तकर्वें पांचे साल हो गया पांचे स सपाहई मुझे पढ़ान कि आधार से कंदे के उस दोद्म हցटने में हो गया हो गया और पॅब जेख लग में अवाज होती है जैसे लग रहा किसका लिक्वीड इंट सुब दिया क्या हुआ पता नहीं हूएos उम्र है 52 साल के बाद या पहले भी अब तो होने लगा है ऐसे दर्द होते हैं अगर आप को मेहनत तक काम करते हैं तो उसे कम कर दें वजन उठाने जैसा काम घर में वेस्टन टॉयलेट नहीं हो तो कुर्सी वाला तो वो लगवा लीजे बहुत जरूरी है और धनिया सौफ धनिया सौफ मेथी ये सब साबुत लीजे सो सो गराम धनिया सौफ मेथी और गौंसिया काला गौं इसे कहते हैं गौंसिया हम लोग कहते हैं आम लोग इसे काले गौं के नाम से जानते हैं ये गम है काले किसम का बूरे रंग का जिसे ब्राउन होता है और इंतहाई कड़वा है तो इन सब को आप पाउडर बनाएं और एक गिराम सुबा एक गिराम शाम लगातार खाएं ये मेटेरियल खतम होने से पहले आपका ठीक होना मुम्किन है तो चलिए आपका ठीक होना मुम्किन है लेकिन आपको ये उपचार अपनाने होंगी जो अभी हकीम सहाब ने आपको बताए हैं दरशको कर हम बात करें अतिया हउब्स की तो अतिया हउब्स एक ब्रांडिट कंपनी है जिसकी 500 से भी जादा हिंदुस्तान में फ्रिंच्वाइजी हैं और अगर हम बात करें हकीम सहाब की तो अतिया हउब्स के प्रमोटर, फाउंडर, रिसर्चर हैं हकीम सुलेमान खान सहाब जी जो अपना कीमती समय निकाल के आप सभी के सामने यहां पे आए हैं क्योंकि हम ये चाहते हैं, हकीम सहाब ये चाहते हैं कि आप लोग देशी नुसके अपनाए, आप यूनानी पदिती से जुड़े, आप समझे अपने आपको अपने जीवन को औ अगता दिखाय जा रही हैं चले नेक्स कॉलर से बात कर लेते हैं जी नमस्कार स्वागत है आपका हलो है हैलो मेरा नाम राधा बस्ती है जी राधा सवाल कीजिए मेरी एस एटीम क्याश्ट है मुझे हैरफॉल का बहुत राधा है प्लीज मुझे मुझे इसका स्वाइशन बताएं मेरे हैर कैसे स्थीक हो सकते हैं जी छीक है आदिए आपकी अमर की बच्चियां अकसर यही शिकायत करती है कि उनका हैर फॉल हो रहा है और या उनके पिम पल्स निकल रहे हैं तो एक अच्छा इलाज है और वो काफी काम्याव है देखिए एक नारियल पानी आप रोजा ना पी सकते हैं तो रोजा ना प्य अगर ये एक नारियल पानी इसेआपके बाल बहुत ग्रोध करेंगे सेहत भी अप की अच्छी रहेगी और अगर उससे भी वैसे इससे रुख जाते हैं और खुब ग्रोध भी होती है उससे भी नहीं रुकतें तो एक नारियल पानी में आदा गिराम गौन मौरिंगा मिला कर पिया करें ये बहतरी नस्खा है घरेलू आप इसे इस्तमाल कर सकते हैं तो चलिए जो बालों की समस्या आपके साथ चल रही है वो खत्न जरूर हो जाएगी, कम जरूर हो जाएगी लेकिन ये उपचार आप अपना लिजेगा अब आफिस जाने के लिए तो मजबूर हो ही चुके हैं क्योंकि बिना आफिस जाए बिना काम किये तो कुछ नहीं होगा लेकिन वो आफिस जाने से पहले, आफिस से आने के बाद या फिर सोने से पहले, या फिर सोने के बाद उन्हें क्या-क्या एहतियात बरतनी चाहिए ये जानना चाहूंगे आपने अच्छा किया इस हवाल किया क्योंकि ये उसी का मौसम चलना है और मैं भी चाहता हूँ कि लोगों को सचेत करो अच्छा देखिए सैनिटाइजर हम कर रहे हर आफिस में आपके अफिस में दफ्तर में भी सैनिटाइजर है आते जाते हम उसको सैनिटाइज करते हाथों को और एक युनानी का तरीका भी है सैनिटाइज जो आपके हाथ पूरे दिन और 24 घंटे सैनिटाइज ही रहे और देखिए वो ये तरीका है कि तामबे के रिंग आते हैं तामबे के रिंग आप सब समझते ही होंगे तामबा एक धातु है जो जिसके बर्तन भी बनते हैं तारे बनती हैं तामबे के रिंग अपनी उंगलियों में पहने एक इसमें, एक इसमें, दो से ज़्यादा भी पहन सकते, ये ताबा एक एंटिसेप्टिक और एंटिवाइटिक मैटेरियल है, जो मैटल है, इस से आप ये करें कि जब भी हाद धोएं, अपने साबुन से या बगार साबुन के, तो पोचे नहीं, उनको ऐसी जटक दें, और ये ताबे से जो निकलता है, जो कुछ एक तेजाब टाइप की, आपने देखा हूँ जो ताबे के रिंग पहनते हैं, उनकी वो अंगुली थोड़ी सी नीली सी रहने लगती है, ये बहुत अच्छी है, इस रोक के लिए जो इस वक्त महामारी चल लिए, उसके कीटानों को फॉरन मार देता है, तो हर वक्त कमसकम दो रिंग ताम एकी पहने और इस से आप पूरे दिन 24 घंटे सोते जाकते सैनिटाइज रहेंगे, आपका हाथ यहां लगेगा, तब यहां के जरासीम भी मर जाएंगे, कोई और जरासीम होंगे, वो भी मर जाएंगे, एक ये दूसर घर पहुंचते हैं, या आप सीधे बातरूम में जाके नहाएं और अपने कपड़े वाशिंग में डाल दें, तूसरे कपड़े पहन लें, एक ये तरीका, फासला जो मेरा और आपका है, इतना फासला जरूरी है, पहले हम लोग करीब बैठते थे, अब थोड़ा फासला हम ने भी बढ़ा दिया ताके लोगों को भी सबख मिले, जो देखे पहले लोग अपने गरम मसाले तेज कर देते थे, खाने में, आप भी जो गरम मसाले हैं ना, उनकी जाश तादाद बढ़ा दीजे, सब्सालन में, ये भी इम्यूनिटी के लिए है, बहुत अच्छी है, ल सब़ती है 100-100 साल में ये बीमारी, पहले लोग कलॉंजी का नमक आता है, नमक कलॉंजी केते हैं इसे, ये एस्टेक होता है, कलॉंजी नाम की जड़ी ब Ukraine का एस्टेक होता है, इसे आसान जबां में नमक कलॉंजी केते हैं, घर से निकले, एक ये दो चुटकी, पानें मिला के आपको 24 घंटे की एनर्जी कामियाभी से देता है ठीक है इसी के साथ और कॉलर जुड़ गए हकीम साहब बात कर लेते हैं उमा शंकर है यूपी से हमारे साथ स्वागत है उमा शंकर आपका जी नमस्कार जी नमस्कार आपको चोट लग गई थी आपका ऑपरेशन भी वा था आपको फ्रेक्चर भी वा था जी आपके एहसास है टांगों में यूण आपका रीट के हड़ी पर चोट लगी थी अट राबेंया कि रा धार्म का एष्ङकर रिट्जान में का अहसास होता है अच्छा कितना वक्त हो गया कितना वक्त हो गया इसको 5 ride कि कोई बैट सूर तो नहीं हुआ? कोई जखम तो नहीं हुआ? अभी कोई जखम तो नहीं है? तरही बताईए आपके अगर टांग में कोई चीज मारी जाए तो पता चलता है नोशा जाए अच्छा टांग चला लेते हैं आप ऐसे हिला के? जी तरही आप अपने सारी रिपोर्ट्स हमारे डॉक्टर से सियर कर लें हमारे पास से डॉक्टर को फोन करेंगे और पूरी रिपोर्ट्स शियर कर लें हो सकता है हम आपकी कुछ मदद कर सकें आपका सब कुछ कर हो चुका है अपरेशन भी हो चुका है मायूस मत हो ना जो लोग आस रखते हैं वो ठीक हो जाते हैं जो मायूस होते हैं वो ठीक नहीं होते और कोशिश किया करिए फीजियो थेरेपी अपने पैर आपके चले नहीं चले तो अपने हाथ से चलाई कोई और चला है थोड़ा थोड़ा मूवमेंट ज़रूर हो उससे बहुत फायदा मुमकिन है नेक्स्ट कॉलर है पूरन सिंग हरियाना से हमारे साथ स्वागत है आपक नमस्ते जी नमस्ते जी फर्माजी पूरन जी बोलिये अपना सवाल कीजिए किसके शिकायत है आपको किड़नी में क्या हुआ है किड़नी में नमस्ते जी आदा किड़नी में क्या बताए डॉक्टर ने मरद्धा से जालोह ऱ्या जी किड़नी में प्रोबलम्स किड़ए किस गायत है कि दूद किसके थे जी इस गायत का आदि इस कितनी है बताए पिशाव में तकलीव है क्या पिशाव कि रूप पिशाव कि रूप पिशाव कि रुप अजि म Bluetooth बोलिए पिजाओ किसी कायत रहे जे रुक जाएजे ठीक ठीक अच्छा देखिए ज्यादा उम्र में जाकर किसी को कुछ कमूर में भी गुदूद बढ़ जाते और पिशाब में तकलीफ होती है मुश्किल से आता है या रुक जाता है या आता ही रहता है इंट्फेक्शन हो जाता है तो एक सिर्का आता है अलोवीरा तो आप जानती ही है अलोवीरा का सिर्का भी आता है अलोवीरा का सिर्का ले लीजे और दिन में एक दो बार दो दो चमच खाने के बाद पानी में मिला के लिया करें मुझे अमीद है कि आपका ये रोक ठीक होना मुम्किन है